Hi everyone, welcome back to my channel. आज हम स्टार्ट करेंगे इंडियन पीनल कोड 1860 यानी कि भारतीय दंड संहिता 1860 में PRIVATE DEFENCE के टॉपिक को, यानी कि प्राइवेट प्रतिरक्षा के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ये जो स्टार्ट होता है सेक्शन 96 से 106 तक रहेगा, यानी का टोटल 20 सेक्शंस हम इस वीडियो में आज कवर करने वाले हैं। और PRIVATE DEFENCE का जो चैप्टर है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो इस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिए। और जिन लोगों ने अभी तक पहले की वीडियोस नहीं देखी है वो जाकर चैनल पर पहले की वीडियोस देख लें। मैंने सभी इंपॉर्टेंट भी आपको मार्क कराए हैं प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से एंड मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जिन लोगों ने अभी तक मार्क नहीं किए वो मार्क कर लें, क्योंकि वहाँ से most of the time question पूछा गया, मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी स्टेट के जुडिशरी एग्जाम्स के लिए। तो जल्दी से अपने जो बेयर एक्ट है उसमें आप लोग भी मार्क कर लीजिए। और जो लोग चैनल पे नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें कि उन तक हर वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। चलिए अब यहाँ पर देख लेते हैं कौन-कौन से सेक्शंस आपके इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सेक्शन 96 एंड 97 में पूछेगा कि कौन-कौन सी बॉडी और कौन-कौन सी प्रॉपर्टी के लिए आपको राइट टू PRIVATE DEFENCE है। तो आपका क्या है, अपनी बॉडी, दूसरे की बॉडी, दूसरे की प्रॉपर्टी, अपनी प्रॉपर्टी, इन चार चीजों के लिए आपको राइट टू PRIVATE DEFENCE मिलता है। Then section 99 is very very important. इसमें बताया गया है कि कौन-कौन से ऐसे सर्कमस्टेंसेज है जहां पर आप पुलिस की मदद ले सकते हैं, मशीनरी की मदद ले सकते हैं, गवर्नमेंट मशीनरी की, और आपको PRIVATE DEFENCE से बचना है। तो आपको अगर आपके पास इनफ टाइम है आप पुलिस को कॉल कर सकते हैं, आप कॉल करिए, ऐसा नहीं है कि आप वहां पे बंदूक निकालेंगे और शूट कर देंगे। और 100 सेक्शन में राइट टू PRIVATE DEFENCE है of body extend to cause death. कब कब जो है डेथ की जा सकती है राइट टू PRIVATE DEFENCE के केस में। तो इसमें है कि अगर कोई किसी लेडी को लगता है कि उसका रेप होने वाला है तो वो जो है उस आदमी को मार सकती है। देन अगर कोई उसे जो है एसिड अटैक करता है, जो क्रिमिनल अमेंडमेंट एक्ट 2013 का था उसके अकॉर्डिंग, तो भी वो उसका अपने बचाव के लिए मार सकती है। तो ये सारे सेक्शन जो है इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। देन यहाँ पर अगर बात कर लें तो सेक्शन 103 एंड जो हम पीछे पढ़ गए 100, ये दोनों सेम है। वहां पर 100 में बात कर रहा है जहां पर बॉडी के अगेंस्ट अगर कोई अपराध होता है तो आप डेथ कॉज कर सकते हैं उस पर्सन को। और 103 में कह रहा है कि अगर प्रॉपर्टी, कौन-कौन से सर्कमस्टेंसेज है जहां पर प्रॉपर्टी पे कोई अटैक कर रहा है तो आप उसकी जान ले सकते हैं। तो यहां पर इसके बारे में हम कंटिन्यू करेंगे।
सेक्शन 96 क्या है? Thing done in private defence. ये सेक्शन कहता है कि अगर आप कोई भी ऐसी चीज करते हैं, कोई भी ऐसा एक्ट करता है प्राइवेट डिफेंस के लिए, तो उस चीज को जो है अपराध ऑफेंस नहीं माना जाएगा। तो अब इसके लिए समझते हैं कि ये स्टेट जो होता है, राज्य, उसकी ड्यूटी होती है कि वो अपने सिटीजन्स को, वो उनकी प्रॉपर्टी को किसी भी हार्म से प्रोटेक्ट करे। ये ड्यूटी किसकी है? ये पुलिस वालों की ड्यूटी है, सिटीजन को और उसकी प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करना। लेकिन बहुत जगह ऐसा हो जाता है, बहुत से सर्कमस्टेंसेस ऐसे होते हैं कि जहाँ पे स्टेट मशीनरी अवेलेबल नहीं होती है, पुलिस वाले जो है हर जगह तो नहीं मौजूद हो सकते ना। अब जैसे लड़ाई हुई किसी के घर के अंदर, तो वहां पर तो पुलिस वाले नहीं हो सकते। कॉलेज में लड़ाई हुई तो वहां पर भी पुलिस वाले नहीं हो सकते हैं। तो ये कह रहा है कि ऐसी जगह जहां पर पुलिस वाले मौजूद नहीं हो सकते हैं, जहां पर स्टेट मशीनरी नहीं अवेलेबल हो सकती है, तो वहां आपको अधिकार है कि आप बल को बल से रोक सकते हैं। You can repel force by force. तो अगर आप कोई भी ऐसा काम करते हैं बल को रोकने के लिए, तो उसको अपराध नहीं कहा जाएगा। ये है राइट ऑफ private defence. ये जो है कुछ प्रिंसिपल्स हैं, इंपॉर्टेंस हैं जो राइट ऑफ private defence के बारे में दी गई है कि हम किसी भी ऑफेंस को रोक सकते हैं ऑफेंस करके, लेकिन जब आप प्राइवेट डिफेंस में कर रहे हैं तो उसको ऑफेंस नहीं कहा जाएगा। और इसके अंदर कुछ चीजें जो आपको याद रखने की हैं कि अगर दो पर्सन में लड़ाई हो रही है, ए एंड बी, अब ए ने क्या करा, सबसे पहले बी को मारा और बी ने क्या करा, बी को आया गुस्सा और उसने ए को मार दिया। अब ए को इतना गुस्सा आया, इतना गुस्सा आया कि उसने बी को उठाया सरिया और मारना शुरू कर दिया और उसकी जान ले ली। अब यहां पर ए को राइट ऑफ private defence जो है बिल्कुल भी नहीं मिलता। क्यों? क्योंकि जो लड़ाई स्टार्ट हुई थी वो तो ए ने स्टार्ट की थी ना। जब ए ने स्टार्ट की थी लड़ाई और अगर वो जान ले लेता है तो ए को राइट ऑफ private defence नहीं मिल सकता। ए नहीं कहेगा जाके न्यायालय में कि मैंने अपने बचाव में मारा है, लड़ाई तो ए ने शुरू की थी, तो इसलिए right to defence, private defence A को नहीं मिलता है। और ये जो private defence Indian penal code में है, ये कोई पनिशमेंट की तरह इस्तेमाल नहीं की जा सकता। मतलब अगर किसी ने आपको मारा तो आप बचाव के लिए इसे रोक रहे हैं, आप उसे पनिश नहीं कर रहे हैं, आप बचाव के लिए उसको रोक रहे हैं। तो ये फीलिंग ना हो कि बस मैं बदला लूंगा या मैं इसको जान से मार दूंगा, ये नहीं होना चाहिए। आपको उतनी ही फोर्स यूज करनी है जितनी जरूरी है, बस ये कह रहे हैं 96 सेक्शन।
Section 97 right of private defence of body and of property. अब ये सेक्शन बताता है कि हमारे पास जो PRIVATE DEFENCE है वो किस किस चीज के लिए अवेलेबल है। तो सेक्शन 97 बताता है कि हमारे पास जो PRIVATE DEFENCE है वो हमारी बॉडी के लिए और हमारी प्रॉपर्टी के लिए अवेलेबल है। अगर हमारी बॉडी को इफेक्ट कर रहा है तो हमारे पास PRIVATE DEFENCE है, अगर किसी और की बॉडी को इफेक्ट कर रहा है तो भी हमारे पास जो है, हमारे पास PRIVATE DEFENCE है। अब यहाँ पर कितनी अच्छी बात इन्होंने जो दी है कि आपके साथ अगर आपके साथ साथ किसी और के साथ भी अगर ऑफेंस हो रहा है, आपके सामने भी किसी और के सामने हो रहा है, तो भी आपके पास राइट है उसको प्रोटेक्ट करने का, PRIVATE DEFENCE का। फर्स्ट रीड कर लेते हैं, his own body and the body of any other person. और सेकंड में कह रहा है कि राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE जो है वो प्रॉपर्टी के लिए भी अवेलेबल है, चाहे वो मूवेबल यानी कि चल या अचल संपत्ति हो, मूवेबल इमूवेबल। अब प्रॉपर्टी के लिए क्या हो सकता है, थ्रेट हो सकता है, रॉबरी हो सकती है, मिसचीफ हो सकती है, ये सब जो ऑफेंस है ये प्रॉपर्टी से रिलेटेड है। और अगर कोई भी ऐसा ऑफेंस आपकी प्रॉपर्टी के लिए होता है तो भी आपके पास PRIVATE DEFENCE है, या फिर किसी और की संपत्ति के साथ कर रहा है तो भी आपके पास राइट है। तो राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE कब कब अवेलेबल है, जब आपको नुकसान हो रहा है या किसी और को नुकसान हो रहा है तो आप PRIVATE DEFENCE यूज कर सकते हैं। चाहे आपकी संपत्ति मूवेबल या इमूवेबल हो तो भी जो है आपके पास PRIVATE DEFENCE का जो है राइट अवेलेबल है। अगर कोई भी जो है चोरी करता है, मिसचीफ करता है, चाहे आपकी संपत्ति हो चाहे वो संपत्ति किसी और की हो। अब आता है सेक्शन 98, कह रहा है right of PRIVATE DEFENCE against the act of a person of unsound mind. ये सेक्शन हमें बताता है कि जो हमें राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE दिया गया है ये उस व्यक्ति के लिए भी अवेलेबल है जो बिना क्रिमिनल इंटेंशन के उस काम को करता है, यानी कि किसी आदमी की इंटेंशन नहीं है क्राइम कमिट करने की, तो भी आपके पास राइट है PRIVATE DEFENCE करने की। अब वो कौन-कौन से पर्सन है? कोई ऐसे पर्सन है जिसकी मैच्योरिटी नहीं है, जिसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं है, या फिर जो है कोई पर्सन ऐसा है जो अनसाउंडनेस।
अब किसी के हैं, अब इसका जो है एक इलस्ट्रेशन दिया है कि जो Z है वो पागलपन के अंडर में अटेम्प्ट करता है ए को मारने के लिए। Z is guilty of no offence, लेकिन Z जो है कोई ऑफेंस नहीं कमिट कर रहा है, वो तो गिल्टी नहीं होगा। लेकिन ए जो है, ए के पास राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE है। A has the same right of PRIVATE DEFENCE which he would have if Z was sane. मतलब जैसे जो Z है अगर पागल नहीं होता और वो अटैक करता तो तब उसको जिस तरह A जो है PRIVATE DEFENCE का राइट यूज़ करता, उसी तरह उसके पास अब भी अवेलेबल है। अब वो मैडनेस में जब A को अटैक कर रहा है तो वो अपनी उतना जो फोर्स है वो लगा सकता है कि वो अपने आप को बचा सके। तो बस इतना ही कह रहा है ये सेक्शन। अब हम पढ़ते हैं सेक्शन 99, act against which there is no right of PRIVATE DEFENCE। अब सेक्शन 99 क्या हमें बताता है कि किस सिचुएशन में और कब कब हमारे पास PRIVATE DEFENCE जो है मौजूद नहीं है, ये बताएगा सेक्शन 99। अब कब नहीं मौजूद होगा? आपके पास उस केस में PRIVATE DEFENCE मौजूद नहीं होगा, उस काम के अगेंस्ट नहीं होगा अवेलेबल अगर वो जो काम है जो पब्लिक सर्वेंट कर रहा है, गुड फेथ में कर रहा है कोई पब्लिक सर्वेंट, और वो अपने जो ऑफिस में जो ड्यूटी दी गई है उस ड्यूटी के अंडर में रहते हुए उस काम को वो कर रहा है under the colour of his office, तो आप उसके अगेंस्ट जाके जो है आपके पास right of PRIVATE DEFENCE available नहीं होगा। लेकिन अगर जो वो काम कर रहा है, अगर उस काम में कोई जान का खतरा हो, ग्रीवियस हर्ट हो जाने का कोई खतरा ना हो, या आपको ना पता हो कि वो पब्लिक सर्वेंट है, तो तो आपके पास right of PRIVATE DEFENCE available है। लेकिन अगर आपके पास नहीं पता है आपको, तो जो है PRIVATE DEFENCE आपके पास अवेलेबल है। अब इसमें जो है ये कुछ चीज़ें बताई गई हैं। अगर पब्लिक सर्वेंट जो है कोई ऐसा कार्य करता है और कोई रीजनेबल एप्रीहेंशन नहीं है कि आपको डेथ हो सकता है, ग्रीवियस हर्ट हो सकता है, और वो जो व्यक्ति जो है वो कार्य कर रहा है under the colour of his office में करता है, हो सकता है कि जो कार्य पुलिस वाला कर रहा है वो जस्टिफाएबल बाय लॉ नहीं है, हो सकता है जो उसका एक्ट है वो जस्टिफाएबल नहीं हो, हो सकता है वो आदमी जिसको पकड़े वो कह दे भाई मैंने तो ऐसा कोई काम नहीं किया है। तो लिखा हुआ है, क्या लिखा है, act may not be strictly justify by law, यानी कि देखा जाना चाहिए कि जो एक्ट जो है वो जस्टिफाई ना किया हो, कि उसने जो काम है वो स्ट्रिक्टली किया है, वो चीज़ ना जस्टिफाई हो। तो इस केस में हमारे पास जो है प्राइवेट केस, PRIVATE DEFENCE जो है अवेलेबल नहीं होगा।
फिर उसके बाद कब नहीं अवेलेबल होगा कि आपके पास जो है वो रीजनेबल टाइम है। रीजनेबल टाइम है कि आप पुलिस को कांटेक्ट कर सकते थे, लेकिन आपने पुलिस को कांटेक्ट नहीं किया, तो क्या होगा उस केस में भी आपके पास जो है राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE जो है अवेलेबल नहीं है। आपके पास पूरा टाइम था कि आप पुलिस को फ़ोन कर सकते थे, आप पुलिस को बुला सकते थे, लेकिन आपने क्या करा, आपने गन लोड करी और आपने जो है अपना माइंड बना लिया कि चलो आज तो मैं इसे मारूँगा ही मारूँगा। तो यहाँ पर जो है इस केस में भी आपके पास PRIVATE DEFENCE का जो राइट है वो आपके अवेलेबल नहीं है। लेकिन इसके चीज़ें में भी, इसके अंदर भी कुछ जो है सरकमस्टेंसेस, अब कौन से, अब जैसे आपको पता है कि फ़ोन करने के बाद जो है पुलिस को आपके घर आने में बहुत टाइम लगने वाला है, तो आपके पास अवेलेबल है। लेकिन अगर जब आपको पता है कि पुलिस वाला जो है वो फ़ौरन आ सकता है, पाँच मिनट भी नहीं लगाएगा, तो फिर आपके पास PRIVATE DEFENCE जो है आपके पास अवेलेबल नहीं है। आपको पब्लिक अथॉरिटी की हेल्प जो है आप ले सकते थे और आपको लेनी चाहिए। ये हो सकता है कि मैसेज जाने में जो है बहुत टाइम लगेगा, तो भी फिर, फिर आपके पास जो है PRIVATE DEFENCE का राइट आपके पास अवेलेबल है, आपसे नहीं पूछा जाएगा। यूज करते हैं, क्या कह रहा है इसका एक्सप्लेनेशन, क्या कह रहा है कि जहाँ तक जो है आपको पता है यूज़ कर सकते हैं उतनी ही पावर को जो है आप यूज़ करेंगे। अब किसी ने आपको थप्पड़ मारा तो ऐसा तो नहीं आप उसको गोली मार देंगे, तो यहाँ पर जो है आपको राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE जो है नहीं मिल सकता। आप जो है एक्सटेंड नहीं कर सकते पावर को, आपको जो है उतना ही बल लगाना है जितना कि जो है ज़रूरी है। अब कोई व्यक्ति जो है वो कार्य कर रहा है और आपको नहीं पता कि वो पब्लिक सर्वेंट है, लेकिन अब वो पब्लिक सर्वेंट जो है किसी और व्यक्ति को जो है ऑथराइज कर देता है और वो कहता है कि जाओ आप जो है उस व्यक्ति को जो है अरेस्ट करके लाओ, वो ऑथराइज कर रहा है, तो भी उस पर्सन के ऊपर जो है सेम राइट अवेलेबल रहेंगे। ये कह रहा है सेक्शन एक्सप्लेनेशन वन। और एक्सप्लेनेशन टू क्या कह रहा है कि जो एक्ट है, जो वो कार्य कर रहा है, अगर वो पब्लिक सर्वेंट के डायरेक्शन में कर रहा है और वो जो एक्ट कर रहा है वो गुड फेथ में है और पब्लिक सर्वेंट जो है वो एक्ट कर रहा है under the colour of office जो है वो एक्ट कर रहा है, जो डायरेक्शन में वो फॉलो कर रहा है वो कलर ऑफ द ऑफिस के अंडर में कर रहे हैं, और जो एक्ट है वो कभी भी ऐसा एप्रीहेंशन नहीं कर रहा हो कि किसी की जो है डेथ हो, किसी को ग्रीवियस हर्ट हो, तो फिर उसके लिए भी जो है PRIVATE DEFENCE का जो राइट है वो अवेलेबल रहेगा।
A person is not deprived of the right of private defense against an act done or attempt to be done by the direction of a public servant unless he knows or he has reason that that person is doing his act by which direction, unless such person state the authority under which he act, यानी कि वो अथॉरिटी में बताएगा कि वो किसकी अथॉरिटी में जो है वो काम कर रहा है। If he has authority in writing unless he produce such authority if demand, तो अगर उसके पास जो है राइटिंग में अवेलेबल है और राइटिंग में अवेलेबल होने के बाद वो अगर शो करता है तो ऑब्वियस है कि उसके अगेंस्ट जो है कोई भी जाके कोई एक्शन नहीं लेगा अगर वो रिटर्न में शो कर देता। लेकिन अगर वो नहीं बता रहा है कि वो पब्लिक सर्वेंट है और आपको नहीं पता, तो आप PRIVATE DEFENCE का राइट जो है ले सकते हैं। तो ये हो गया हमारा सेक्शन 99। अब सेक्शन 100, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, बहुत ज़्यादा। ये आपको जो है प्री में भी 100% क्वेश्चन बनेगा और जो मेंस में के लिए भी जो है ये जब टॉपिक रहेगा तो आपको जानना है, बहुत ज़रूरी है, चाहे वो लॉ के स्टूडेंट हो और चाहे वो एक कॉमन पर्सन हो, एक जीके की तरह आपको ये सेक्शन 100 पता होना चाहिए। अब सेक्शन 100 बताता है when the right of private defense of the body extend to causing death, आपके पास जो PRIVATE DEFENCE का जो राइट है, आप किस हद तक जो है किसी आदमी की डेथ कर सकते हैं, उसकी जान ले सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपकी जान चली जाएगी या आपको लगता है कि वो आपको ग्रीवियस हर्ट कर देगा, हाथ तोड़ देगा या जो है आपका मुंह तोड़ देगा, इस तरह से अगर वो कोई काम करता है तो आपके पास राइट है कि आप उसकी जान ले सकते हैं। या फिर, अ, किसी औरत को ऐसा लगता है कि वो रेप कर सकता है या कोई जो है अननेचुरल लस्ट के लिए काम करता है, तो भी जो है PRIVATE DEFENCE का जो है राइट अवेलेबल है। कोई किडनैपिंग करना चाहता है या फिर जो है रॉन्गफुली कन्फाइनिंग करने के चक्कर में है, तो जो है right of PRIVATE DEFENCE available है। रीड करते हैं, the right of PRIVATE DEFENCE of the body extend under the restriction mention in the last preceding sections. कह रहा है to cause voluntary causing death या फिर other harm to the assassination, कोई आपकी डेथ कर सकता है या असैसिनेट कर सकता है, तो उस केस में जो है आप राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE आपके पास इतना है कि आप उसकी जो है वो डेथ भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या क्या दिया है, पहला कह रहा है कि अगर आपको लगता है कि वो आपको मार देगा तो आपके पास राइट है, आप उस पर कोई ऐसा हमला कर रहा है जिसमें आपकी डेथ हो सकती है तो आपके पास PRIVATE DEFENCE है, आप उसको मार सकते हैं। फिर अगर कोई आपको ग्रीवियस हर्ट कर सकता है, हमला ऐसा कर रहा है कि आपको पता है कि मुझे ग्रीवियस हर्ट हो जाएगी, मेरा नाक टूट जाएगा, मुंह टूट जाएगा, मुझे बहुत गहरी चोट पहुंच जाएगी, तो भी आप उस जो है उसको डेथ कॉज कर सकते हैं।
एंड थर्ड कह रहा है कि अगर लगता है कि वो कोई जो है रेप कर सकता है, किसी लड़की को, किसी औरत को लगता है कि वो रेप कर सकता है, तो भी वो लड़की अगर उसके हाथ में बंदूक है, हम कहेंगे मार दो उसको, जो है एकदम उसको शूट कर देना है। अब यहाँ पर जो है PRIVATE DEFENCE की हमने पढ़ा था, स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि अपनी संपत्ति दूसरे की संपत्ति, अपनी बॉडी दूसरे की बॉडी, यानी कि अगर आपको लगता है कि सामने वाला जो है वो किसी लड़की के साथ रेप कर सकता है तो आपको भी राइट है, आप उसको गोली मार सकते हैं, आपको भी उस PRIVATE DEFENCE का राइट है। और फोर्थ कह रहा है कि अगर कोई अननेचुरल लस्ट के लिए भी अगर कोई करता है तो भी राइट है कि आप उसको गोली मारते हैं। अब फिफ्थ कह रहा है कि अगर आपको कैद कर दिया, किडनैप कर लिया है और अब आपके पास क्या है, आप नहीं जा सकते पुलिस के पास, तो भी आप जो है यहाँ पर उसकी डेथ कर सकते हैं। और सिक्स कह रहा है अगर रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट कर लिया आपका तो भी जो है आपके पास राइट है, राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE। अब सेक्शन जो सेवेंथ पार्ट है, सेवेंथ पॉइंट इसका जो है ये 2013 में क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट 2013 में ऐड किया गया था। आपको इसकी डेट याद रखनी है, कब किया गया था, मैं मेंशन कर देती हूँ इसको। तो सेवेंथ जो पॉइंट है ये 2013 में ऐड किया गया था। अब अगर किसी लड़की को लगता है कि सामने वाला जो है वो उस पर अटेम्प्ट करेगा एसिड फेंकने का या उस पर फेंक सकता है, तो वो उसकी जान ले सकती है। अब ये जो PRIVATE DEFENCE का राइट है, जिसकी बॉडी के साथ कर रहा है, जिसकी प्रॉपर्टी के साथ कर रहा है, इसके अलावा दूसरा भी कर सकता है। अगर आपको लग रहा है कि कोई व्यक्ति जो है किसी लड़की के फेस पे एसिड डालने वाला है, आप सामने खड़े हैं और आपके पास गन है, निकाल के आप उसको शूट कर सकते हैं, क्योंकि आप दूसरों की रक्षा करने के लिए, किसी को बचाने के लिए, चाहे कोई स्ट्रेंजर हो या कोई भी हो, लेकिन अगर लगता है कि कोई अटेम्प्ट कर रहा है, रेप करने की कोशिश कर रहा है, एसिड थ्रो करने की कोशिश कर रहा है, अब वो जो लड़की है उस वक्त वो हो सकता है वो वहाँ पे एक वीक हो, कमज़ोर हो, और अगर आप वहाँ पे एज अ मर्द वहाँ पे हैं तो आप जो है आपको राइट देता है ये सेक्शन कि आप जो है उसको डेथ कॉज कर सकते हैं, आप उसकी जान ले सकते हैं। ये सेक्शन आपको पूरी तरह से राइट देता है, लेकिन आपको जो है पूरी जो है शर्तों को फुलफिल करना है और आपको जो है रीजनेबल एप्रीहेंशन की बात कर रहा है, तो आपको पूरी सरकार, तो उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब सेक्शन 101 क्या कहता है, when such right extend to causing any harm other than death.
अब जैसे कि हमने सेक्शन 100 के अंदर पढ़ा था कि कुछ सर्कमस्टेंसेस, कुछ परिस्थिति ऐसी बताई गई है कि अगर कुछ ऐसा होता है तो आप सामने वाले की जान ले सकते हैं। जो ऐसा काम कर रहा है, किसी का रेप या अननेचुरल लस्ट जो है या एसिड जो है, आप उसकी जान ले सकते हैं। ये सब जो है बताया कि ऑफेंसेस आपके बॉडी को जो इफेक्ट कर रहे हैं, रेप, मर्डर, जान का खतरा, grievous hurt, rape, acid attack, unnatural lust जो है, तो उस केस में जो है आप किसी भी पर्सन की जो है जान ले सकते हैं। आपको राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE जो है इतना ज़्यादा अवेलेबल है सेक्शन 10 के, सेक्शन 100 के अंदर, सॉरी। अब सेक्शन 101 क्या कहता है कि अगर वैसी परिस्थिति नहीं है जो 100 में दी गई है तो आप उस केस में सामने वाले की जान नहीं ले सकते हैं। PRIVATE DEFENCE of the body does not extend कह रहा है। आप कोई भी उसको नुकसान पहुंचा दीजिए, आप उसको चोट मार दीजिए, आप जो है उसको एक लाठी उठा के मार दीजिए, तो ये कह रहा है सेक्शन 101 कि अगर आपको नहीं लगता कुछ ऐसा होने वाला है जो हमने 100 में पढ़ा था तो आप उसकी जान नहीं लेंगे। बस इतना ही कह रहा है section 101। If the offence be not of any description enumerated in the last preceding section, the right of PRIVATE DEFENCE of the body does not extend to the voluntary causing death और टू द असैसिनेशन। अब सेक्शन 102 क्या कहता है? Commencement and continuance of the right of PRIVATE DEFENCE of body, यानी कि जो प्राइवेट प्रतिरक्षा का जो अधिकार है वो कब शुरू होता है और कब खत्म होता है। अब जो पॉइंट हमने अंडरलाइन किया वो मेन पॉइंट है। क्या कहता है? जब आपको रीजनेबल एप्रीहेंशन आता है, जब आपको खतरा महसूस होता है कि खतरा है, आपको लगता है कि जो है कोई आदमी जो है कोई आपको नुकसान पहुंचाने जाने जा रहा है या पहुंचाने वाला है, तो उस केस में आपके पास उसी वक्त जो है PRIVATE DEFENCE का राइट स्टार्ट हो जाता है और जब तक रहेगा, जब तक वो खतरा आप पर जो है होने की संभावना है, तब तक जो है आपके पास ये अवेलेबल रहेगा। बस ये एक जनरल प्रिंसिपल है राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE का। जो पॉइंट मार्क किए हैं उसको एक बार हम लोग रीड कर लेते हैं। क्या कहता है? Commenced as soon as the reasonable apprehension of danger, जैसे ही लग रहा है कि खतरा है, सामने वाला कुछ ऐसा करने वाला। सेक्शन 103 क्या कहता है? When the right of PRIVATE DEFENCE of property extend to causing death. तो सेक्शन 100 में हमने क्या पढ़ा था कि कुछ ऐसे केसेस हैं कि आप अपराधी की जो है जान ले सकते हैं, वो हमने सेक्शन 100 में पढ़ लिया था। और जो परिस्थिति वहां बताई गई है वो जो है वो सिर्फ आपकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड है।
तो वहाँ बॉडी से रिलेटेड हम लोगों ने पढ़ा rape, murder, grievous hurt, kidnapping, unnatural lust. अब सेक्शन 103 बताता है कि किस केस में जो है आप PRIVATE DEFENCE OF PROPERTY के केस में सामने वाले की जान ले सकते हैं। अब दोनों इंपॉर्टेंट है, 100 भी और 103 भी। 103 में प्रॉपर्टी की बात कर रहा है और वहाँ पे 100 की बात कर रहा है। कह रहा है सेक्शन 99 को ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है कि भाई अगर पुलिस वालों को बुला सकते हैं तो बुला लो, अगर आप शोर मचा सकते हो तो मचा लो। तो है, अब देख लेते हैं कौन कौन। अब अगर रोबरी होने का खतरा है जो सेक्शन 390 में डिफाइन की गई है। सेकंड, या हाउस ब्रेकिंग बाय नाइट है जो सेक्शन 406 में बताया गया है। Third, by mischief by fire, यानी कि आग लगा देता है आपके बिल्डिंग में, टेंट में, फैसल में, जो 425 से 420 के बीच में डिस्कस की गई है। कोई ऐसी जगह पे आग लगा देता है, रिहायशी इलाका है जहाँ पे लोग रहते हैं, कोई प्रॉपर्टी है। और फोर्थ कह रहा है कि चोरी के केस में, मिसचीफ के केस में और हाउस ट्रेसपास के केस में भी आप जो है किसी की जान ले सकते हैं, जान ले सकते हैं या फिर ग्रीवियस हर्ट जो है उसको कॉज कर सकते हैं। लेकिन अब जो फोर्थ केस कह रहा है उन तीनों केस के अंदर जो है एक रीजनेबल कॉन्सिक्वेंस होना चाहिए, एप्रीहेंशन होना चाहिए कि सामने वाला चोरी करने के टाइम या मिसचीफ करने के टाइम जो है आपकी जान ले सकता है, तो ही जो है आप उसकी जान ले सकते हैं या उसको ग्रीवियस हर्ट कर सकते हैं। तो ये बताया है सेक्शन टू हंड्रेड, अ, 103 में। और इसके अलावा जो इन परिस्थितियों की बात की गई है, ये जो है किसी व्यक्ति को कहने के लिए जो है कोर्ट जो है नहीं दे देगी। कोई व्यक्ति जाके कह देगा मैंने तो जो है, सेक्शन 104 बिल्कुल सेम है जैसे 101 हमने पढ़ा था। अब ये सेक्शन क्या कहता है कि जो PRIVATE DEFENCE आपको मिला है प्रॉपर्टी से लेके, यानी कि कब आप अपनी संपत्ति को बचाने के लिए सामने वाले की जान ले सकते हैं। अब वैसी जो है सिचुएशन नहीं अराइज होती है, ऐसी कंडीशन नहीं बनती है, तो आप उसकी जान नहीं ले सकते। आप उसे कुछ भी हार्म पहुँचा दीजिए, आप जो है उसको इंजरी कर दीजिए, कोई चोट मार दीजिए, लेकिन आप जो है उसकी जान नहीं ले सकते हैं। ये कह रहा है सेक्शन 104। यही हमने सेक्शन 101 में पढ़ा है, जो कि प्रॉपर्टी के बारे में बता, अ, अ, सॉरी, जो सेक्शन जो बता रहा था हमें बॉडी के बारे में, और ये बता रहा है प्रॉपर्टी के बारे में। तो उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब सेक्शन 101 क्या कहता है, when such right extend to causing any harm other than death.
अब जैसे कि हमने सेक्शन 100 के अंदर पढ़ा था कि कुछ सर्कमस्टेंसेस, कुछ परिस्थिति ऐसी बताई गई है कि अगर कुछ ऐसा होता है तो आप सामने वाले की जान ले सकते हैं जो ऐसा काम कर रहा है, किसी का रेप या अननेचुरल लस्ट जो है या एसिड जो है, आप उसकी जान ले सकते हैं। ये सब जो है बताया कि ऑफेंसेस आपके बॉडी को जो इफेक्ट कर रहे हैं, रेप, मर्डर, जान का खतरा, grievous hurt, rape, acid attack, unnatural lust जो है, तो उस केस में जो है आप किसी भी पर्सन की जो है जान ले सकते हैं। आपको राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE जो है इतना ज़्यादा अवेलेबल है सेक्शन 10 के, सेक्शन 100 के अंदर, सॉरी। अब सेक्शन 101 क्या कहता है कि अगर वैसी परिस्थिति नहीं है जो 100 में दी गई है तो आप उस केस में सामने वाले की जान नहीं ले सकते हैं। PRIVATE DEFENCE of the body does not extend कह रहा है। आप कोई भी उसको नुकसान पहुंचा दीजिए, आप उसको चोट मार दीजिए, आप जो है उसको एक लाठी उठा के मार दीजिए, तो ये कह रहा है सेक्शन 101 कि अगर आपको नहीं लगता कुछ ऐसा होने वाला है जो हमने, और फिर कह रहा है the right of PRIVATE DEFENCE जो है क्रिमिनल ट्रेसपास के केस में कब है, as long as the offender continue in the commission of criminal trespass और मिसचीफ, यानी कि तब तक रहेगा जब तक कि वो क्रिमिनल ट्रेसपास के उस एरिया के अंदर है, तब तक जो है वो जो है बना रहेगा राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE। और हाउस ब्रेकिंग बाय नाइट कब तक है, as long as the house trespass by which has begin by such house breaking continue, यानी कि जब तक वो कंटिन्यू रहेगा, जब तक वो वहाँ पे बना रहेगा, तब तक जो है राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE बना रहेगा। अब इसको समझिए कैसे। अब एक चोर आपके घर में घुसा है और वो चोर क्या है, उसने क्या किया, जैसे ही वो आपको देखता है आपको जो है भाग जाता है आपके घर से। अब जो है आप उसके पीछे जाते हैं, जाते जाते हैं, वो बस में बैठ के चला गया, भागे ही जा रहे हैं, भागे ही जा रहे हैं, तो वहाँ पर वो क्या हो गया, और आपने जहाँ भी वो पकड़ा और उसको मारना शुरू कर दिया और उसको जो है डेथ कॉज कर दी। तो ये गलत है। यही कह रहा है बस ये सेक्शन कि कहाँ तक अवेलेबल है, तो जो है जहाँ वो सीमाओं में बना रहेगा वहीं तक जो है आपका वो राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE जो है अवेलेबल रहेगा। और सिक्स्थ है last section of this PRIVATE DEFENCE, right of PRIVATE DEFENCE against deadly assault when there is a risk to harm innocent person. अगर हमला होने से आपके PRIVATE DEFENCE को यूज करते हुए लगता है कि किसी इनोसेंट की जान जा सकती है, तो वहाँ पर भी आपका राइट टू PRIVATE DEFENCE बना रहेगा। ये कह रहा है section 6। In the case of right of private defense against the assault which reasonably cause the apprehension of death, the offender be so situated that cannot effectually exercise that right without risk of harm to the innocent person, the right of private defense extend to the running of that risk. जब तक वो खतरा मंडराता रहेगा उसके ऊपर, तब तक राइट ऑफ PRIVATE DEFENCE उस पर बना रहेगा।
अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं। ए जो है, A is attacked by a mob, A के ऊपर एक जो है भीड़ आके हमला कर देती है और उसको मारने की कोशिश करती है, attempt to murder. He can not effectively exercise his right of private defence. अब वो अपने आप को बचा नहीं सकता। कब तक नहीं बचा सकता? तब तक तो है वो भीड़ पर गोली ना चला दे। लेकिन वो देखता है कि अगर वो भीड़ पे गोली चलाता है तो एक यंग इनोसेंट बच्चा जो है उस भीड़ के बीच में है और उसको पता है उसे अपने आप को बचाना है, तो वहाँ पर अगर वो रिस्क लेता है कि गोली बच्चे को ना लग जाए तो जो है उसका तो भी प्राइवेट डिफेंस का जो राइट है वो बिल्कुल बना रहेगा। तो उम्मीद करती हूँ कि यहाँ तक आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। मैंने इस सेक्शन को, इस पार्ट को बहुत बेस्ट आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है और सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लिए हैं। पूरा पार्ट जो है आपको पढ़ना है, इसमें सब इंपॉर्टेंट है। एंड आई होप यहाँ तक आप सभी लोगों को समझ आ गया होगा अच्छे से। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कभी भी शेयर कर सकते हैं, मैं आपकी हर क्वेरी का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, for the benefit of your friends उसको शेयर कर दीजिए, जिससे कि वो लोग भी जो है इस वीडियो से बेनिफिट ले सके। एंड जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें कि कोई भी वीडियो उनका मिस ना हो। हम कंटिन्यू पढ़ाई करते हैं, हम कंटिन्यू वीडियो अपडेट करते हैं कि एक भी दिन जो है वो हमारा हाथ से ना जाए। And at last there is no substitute of hard work. मेहनत करनी पड़ेगी अगर हमें अपनी मंजिल को पाना है तो हमें डेली थोड़ा थोड़ा पढ़ना है कि चीज़ों को हम भूलें ना और अच्छे से हमारे माइंड में हर कॉन्सेप्ट क्लियर रहे। Thank you.